शामली के कहनला थना छेत के गाउं इसलामपूर घसोली में एक परिवार के लोगों में उस वक्त अफरा तवरी मच गई जब खाना बनाते समय अचानक गैस सरेलिंडर में आग लग गई जिससे घर में रखा लाकों रुपे का समान चल कर राक हो गया आग लगने की सूजना पर गरामिनों ने मौके पर पहुँच कर आग पर पानी डाल कर गंटों की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया मामला जनपर श्यामली के कहनला छेत के गाओं इसलामपूर गसोली का है जहां पर परमेशवरी नाम की महिला अपने घर पर खाना बना रही थी इसी दोरान अचानक खाना बनाते समय गैस सलेंडर में आग लग गई जिसके चलते घर में रखा लाखो का कीमती समान जन कर राख हो गये आग लगने पर महिला परमेशवरी ने शोन मजा दिया जिसके बाद गरामिनों ने मोके पर पहुँचकर आग पर पानी डाल कर घंटों की मशकत के बाद आग पर काबू पाया लेकिन तब तक घर में रखा लाखो का कीमती समान जन कर राख हो चुगा था महिला परमेशवरी का आरोप है कि आग लगने की सूचना दमकल विभाग को दी गई लेकिन घंटों तक भी दमकल विभाग का कोई अधिकारी मोके पर नहीं पहुचा जिसके चलते गरामिनों में दमकल विभाग के पर ती रोश बना हुआ है कहांदला से नियो सेवन के लिए नाशी रली की रिपोर्ट कुरपे का नुकसान है मारत चीज बसत भी समान अगर का सारा फोग्या कडी काट भी फोग्या जिसके बाद जैसे चल लू करा तो यह लीक था तो अमने तो चलाएंगे निए बंद रख दें इसको ठीक करवाओंगे उसके बाद पापाजी आए और ने के बाद उन्हें उन्हें उसे चलाया चलने के बाद इसमां लगगी गर पर यह निए निए जी बाद में पतला का बहुत उंचा आग जाई सारे गर्मा आग लगी जी रूप जिए कुछ टीवी जड़ी जड़ी और मकानों कान भी जो कुछ समान था जी लगभग इतम निए निए अब तक हम गर्मे अच्छे आप जिस पर आग लगी है आपने त जी आप फार बिगेट को सुचना करकी जी उसके बाद जो है आद पॉन गंटों अले अब तक में आए निए जी